Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri. आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को मानसिक विकास यानी कि Mental Development पढ़ाने वाली हूँ। Mental Development यानी कि इसको आप एक और शब्द बोलते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट, ठीक। और kvs के एग्ज़ाम में आपसे डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट में ये पूछा जा सकता है, तो एक बार आप मानसिक विकास पढ़ लीजिए। इसके बाद कल का जो लेक्चर होगा उसमें आप बेसिकली जो जीन पियाजे का सिद्धांत है वो पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि मानसिक विकास का अर्थ क्या होता है। तो मानसिक विकास का जो अर्थ होता है वो ज्ञान भंडार में वृद्धि और उसका उपयोग होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि अपने ज्ञान में भंडार में वृद्धि करना और उस भंडार का उपयोग करना। अगर आपके पास भंडार तो बहुत है, लेकिन अगर उसका उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, सदुपयोग नहीं हो रहा है, तब आप समझ जाएंगे कि ये आपका Mental Development किसी काम का नहीं है। अगर आपके पास ज्ञान है और उसका सही उपयोग कर पा रहे हैं तब तो आपका ये Mental Development जो हुआ है वो बिल्कुल सही है, है ना। ये चीज़ तो आप समझ ही रहेंगे कि ज्ञान है, अगर उसका उपयोग नहीं कर रहे हैं तब कोई मतलब नहीं है, फिर ये डेवलपमेंट की श्रेणी में आएगा ही नहीं, है ना। और अगर जो ज्ञान भंडार है अगर उसका उपयोग हो रहा है तो फिर ये डेवलपमेंट की श्रेणी में आएगा, ठीक। मानसिक विकास में एक्चुअली में आता क्या क्या है, तो मानसिक विकास में आता है आपका चिंतन करना। आप किसी विषय पर चिंतन करते हैं तो ये आपके मानसिक विकास में ही शामिल होता है, है ना। कोई भी समस्या का समाधान क्या होता है, ये मानसिक विकास में शामिल होता है, ठीक। प्रत्यक्ष बोध आपका क्या होता है, प्रत्यक्ष बोध आपका क्या है, ये भी एक तरीके से आपकी मानसिक विकास में ही शामिल होता है। अधिगम, अधिगम जब आप कोई चीज़ सीखते हैं, लर्निंग जो होता है, ये भी आपके मानसिक विकास में ही शामिल होता है। ये सब हमारी मानसिक क्षमताएं, जैसे चिंतन हुआ, प्रत्यक्ष बोध हुआ, अधिगम हुआ, ये सब किसी भी समस्या का समाधान जो आप करते हैं, ये सब हमारे क्या हैं, मानसिक क्षमताएं ही हैं, ठीक। अब नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है मानसिक शक्तियाँ। मानसिक शक्तियाँ आपकी क्या है, चिंतन हुआ, स्मृति हुआ, ये सब हमारी मानसिक शक्तियाँ हैं। इन मानसिक शक्तियों के उदय और वातावरण के प्रति समायोजन की क्षमता का नाम ही आपका क्या है, मानसिक विकास है। मतलब आपकी जो मानसिक शक्तियाँ हैं इनका उदय और साथ ही साथ इनका वातावरण के साथ समायोजन ही आप इसको मानसिक विकास की श्रेणी में रखेंगे। अब आपको यहाँ पर मानसिक विकास के चरण पढ़ना है, जिसमें आप पढ़ेंगे शैशवावस्था में मानसिक विकास, बाल्यावस्था में मानसिक विकास और किशोरावस्था में मानसिक विकास। देखिए आपसे यहाँ पर कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, इस चीज़ को आपको विशेष रूप से याद रखना है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि मानसिक विकास किसे कहते हैं, आपको चार यहाँ पर ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो अब आपको पता होना चाहिए कि आपके जो ज्ञान भंडार है इसमें वृद्धि और उसका उपयोग ही हमारा मानसिक विकास है, या फिर मानसिक शक्तियों के उदय और उसका वातावरण के प्रति समायोजन की क्षमता को हम मानसिक विकास कहेंगे, ठीक। अब सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए किसको, शैशवावस्था में मानसिक विकास को, शैशवावस्था में मानसिक विकास।
आइए इसको देख लेते हैं शैशवावस्था में मानसिक विकास को। सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जो शैशवावस्था में मानसिक विकास होता है उसके बारे में आपका जो है बोला गया है कि जो प्रथम पाँच वर्ष होते हैं, प्रथम पाँच वर्ष, ऐसा मनोवैज्ञानिकों का कहना है कि प्रथम पाँच वर्ष को आपके मानसिक विकास की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि इस अवस्था में मानसिक विकास की गति तीव्र होती है, इसीलिए इस अवस्था में आपके मानसिक विकास को महत्वपूर्ण माना गया है। तो पाँच वर्ष को आप ऐसा लिख सकते हैं, पाँच वर्ष तक की अवस्था को, पाँच वर्ष तक की अवस्था को, तक की अवस्था अवस्था को मानसिक विकास की दृष्टि से, मानसिक विकास की दृष्टि से दृष्टि से महत्वपूर्ण माना गया है, महत्वपूर्ण माना गया है, क्योंकि इसी में आगे आपको लिखना है क्योंकि इस अवस्था में, क्योंकि इस अवस्था में मानसिक विकास, मानसिक विकास की गति तीव्र होती है। ठीक है, ये पॉइंट आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसी में आगे एक पॉइंट और नोट करिएगा आप लोग कि तीन वर्ष की आयु जो होती है बेसिकली कौन सी, तीन वर्ष की आयु, तीन वर्ष की आयु तक बालक के संज्ञानात्मक विकास के आधारशिला का निर्माण हो जाता है। ठीक, तीन वर्ष की आयु तक। ये ऐसे फैक्ट्स हैं जो आपसे कथन में पूछे जा सकते हैं। ठीक, या फिर बोला जा सकता है कि निम्नलिखित में से शैशवावस्था में मानसिक विकास के लक्षण हैं। तो याद रखिएगा कि तीन वर्ष की आयु तक बालक के संज्ञानात्मक विकास की आधारशिला, आधारशिला का निर्माण हो जाता है, का निर्माण हो जाता है। अब इसमें एक जो नेक्स्ट पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि इस काल में शैशवावस्था में, नोट करिएगा, शैशवावस्था में जो आपका मानसिक विकास है वो कैसे होता है। तो शैशवावस्था में मानसिक विकास, मानसिक विकास संवेदनात्मक अनुभव से होता है। किससे? संवेदनात्मक, क्योंकि इस समय बच्चा बहुत छोटा होता है तो वो अपनी चीज़ें जो ग्रहण करता है, सूचनाएं जो ग्रहण करेगा वो किससे करेगा? अपनी संवेदी अंगों से करेगा, है ना। तो संवेदनात्मक अनुभव, अनुभव तथा गत्यात्मक क्रियाओं के माध्यम से होता है, गत्यात्मक क्रियाओं के माध्यम से होता है।
ठीक, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि शैशवावस्था में मानसिक विकास जो है संवेदनात्मक अनुभव। संवेदनात्मक अनुभव का मतलब आप समझ रहे हैं स्पर्श से, स्वाद से, गंध से, आपका जो है देखने से, तो इसमें आप दृश्य कह सकते हैं और क्या कह सकते हैं, गंध कह सकते हैं और स्पर्श कह सकते हैं, क्या स्पर्श कह सकते हैं, स्वाद कह सकते हैं और क्या हो सकता है, श्रव्य। तो ये सब आपके क्या है, संवेदनात्मक अनुभव है। इनसे अनुभव प्राप्त करेगा, किससे, दृश्य से, श्रव्य, गंध से, स्पर्श से, स्वाद से और श्रव्य से। यही इसके अनुभव, मतलब इन आपकी संवेदनात्मक जो अनुभव हैं, इन्हीं अनुभव के थ्रू इन्फॉर्मेशन को वो क्या करता है, ग्रहण करता है और फिर गत्यात्मक क्रियाएं करता है और इसी से मानसिक विकास होता है। क्यों? क्योंकि शैशवावस्था में बालक बहुत छोटा है, वो जितनी भी क्रियाएं करता है वो अपने संवेदी अंगों के थ्रू ही इन्फॉर्मेशन को ग्रहण करता है। मतलब जो आपके वातावरण में जो भी सूचना है, जो भी चीज़ें मौजूद हैं, वो उनको कैसे ग्रहण करेगा, क्योंकि वो बहुत नए, अभी अभी डाउनलोड हुआ है, मतलब एक तरीके से समझिए जब वो अभी अभी आया हुआ है इस पृथ्वी पर, तो उसको तो सारी चीज़ें पता नहीं है ना, तो वो सबसे पहले अपने संवेदी अंगों से ही सूचनाओं को ग्रहण करता है। जितनी भी आपकी इन्फॉर्मेशन ग्रहण करेगा वो अपने संवेदी अंगों से ग्रहण करता है। इन्हीं संवेदी अंगों से ग्रहण की गई सूचना और गत्यात्मक क्रियाओं के माध्यम से ही बालक का मानसिक विकास होता है। ठीक, क्योंकि इस अवस्था में बालक तर्क तो कर नहीं सकता, इस अवस्था में बालक जो है आपकी अन्य क्रियाएं तो कर नहीं सकता, है ना, स्मृति कर नहीं सकता, अधिगम करेगा नहीं, क्योंकि बहुत छोटा है अभी, है ना। तो ये क्रिया आपकी जो ये शैशवावस्था है, ये बेसिकली संवेदनात्मक अनुभव वाली अवस्था होती है और इसी से आपका मानसिक विकास होगा शैशवावस्था में। ठीक, आगे आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट्स यहाँ पर नोट करने हैं, जैसे दो सप्ताह का बालक क्या करता है, दो सप्ताह, जो दो सप्ताह का बालक है प्रकाश व चमकीली वस्तुओं को ध्यान से देखता है। क्या करता है, दो सप्ताह का बालक जो है आपका प्रकाश और आपकी जो चमकीली वस्तुएं हैं इन सबको देखता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि नवजात शिशु, नवजात शिशु, नवजात शिशु प्रकाश कॉमा चमकीली, चमकीली तथा बड़े आकार, तथा बड़े आकार, तथा बड़े आकार की वस्तुओं को ध्यान से देखता है। ठीक, तीन माह वाला, सॉरी तीन माह जो आपका है, तीन माह वाला आपका ये महत्वपूर्ण है कि तीन माह में बालक करता क्या है। तीन माह का जो बालक है वो कष्ट व भूख से चिल्लाता है और हाथों से वस्तुओं को पकड़ने की कोशिश करता है, है ना। क्या करता है, कष्ट व भूख से चिल्लाता है। तो आपको यही नोट करना है कि कष्ट व भूख से चिल्लाता है कब, तीन माह में भूख से चिल्लाता है।
ठीक, ये महत्वपूर्ण है आपके लिए कि बालक जो है किस अवस्था में इस तरीके की क्रियाएं करता है। फिर आते हैं हम लोग चार माह का बालक करता क्या है। ठीक है, चार माह का एक बार देख लीजिए। चार माह का बालक जो है वो बैबलिंग करने लगता है, बलबलाने लगता है। बलबलाना देखिएगा, बलबलाना बालकों का कुछ ना कुछ ए करता रहता है, ये बलबलाना इस तरीके से करता रहता है क्रियाएं। ठीक, उसके बाद छः माह का बालक क्या करता है, तो छः माह में जब बालक होता है तो वो स्वयं के नाम को समझना, प्रेम व क्रोध में अंतर करने लगता है। क्या करने लगता है, इस अवस्था में जो बालक है वो अपने नाम को समझने लगता है, अपने नाम को समझने लगता है, अपने नाम को समझने लगता है तथा प्रेम व क्रोध में, प्रेम व क्रोध में अंतर करने लगता है, अंतर करने लगता है। इसका मतलब आप समझ रहे हैं कि अगर आप गुस्सा करेंगे तो वो समझ जाएगा कि सामने वाला गुस्सा कर रहा है, अगर आप उसको प्यार दुलार करेंगे तो वो उस चीज़ को भी समझ जाएगा। ठीक, अगला है आपका सिक्स मंथ्स कंप्लीट हो गए। फिर यहाँ पर बात आती है आपके दस महीने की। जब बालक दस माह का होता है तो कौन सी क्रिया करता है। दस माह का होने पर बालक के द्वारा बेसिकली कोई खिलौना जब उससे छीनते हैं तो विरोध करता है, खिलौना छीनने पर विरोध करने लगता है, खिलौना छीनने पर विरोध करने लगता है। देखिए इसको आपको रट्टा नहीं मारना है, मैं पहले से कह देती हूँ, जो महत्वपूर्ण लगे उसको ही खाली पढ़ना है, बाकी आपको ये सब नहीं याद रखना है कि किस में कौन सा होता है, सारा याद नहीं करना है आपको। ठीक है, खिलौना छीनने पर विरोध करने लगता है। अब चूंकि KVS का एग्ज़ाम देखिए इस बार पैटर्न चेंज हुआ है तो आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, इस चीज़ को भी आपको अपने माइंड में रखना है। अब जैसे एक वर्ष वाला है तो ये बहुत महत्वपूर्ण है एक वर्ष वाला, क्योंकि एक वर्ष में वो दूसरे व्यक्तियों की क्रिया का अनुकरण करने लगता है, इसीलिए ये महत्वपूर्ण है। तो आपको इस वाले पे तो स्टार लगा लेना है। ठीक है, यही सब चीज़ें आपको ढूंढनी है कि क्या महत्वपूर्ण है। ठीक है, सभी व्यक्तियों के क्रियाओं का क्रियाओं का अनुकरण करने लगता है, अनुकरण करने लगता है। ठीक, तो ये हो गया एक वर्ष का। आगे चलते हैं दो वर्ष पे, इसको आप नोट कर लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें से देखिए एक वर्ष वाला महत्वपूर्ण है और चार महीने वाला महत्वपूर्ण है और ये तीन माह वाला महत्वपूर्ण है। मैं पहले से बता दे रही तो आपको एक आ, मतलब एक तरीके से समझ में आ जाएगा। छः महीने वाला भी याद रख लीजिए कि रख लीजिएगा, क्योंकि ये प्रेम और क्रोध वाला आपसे पूछा जा सकता है। प्रेम प्रेम और क्रोध में अंतर कब करने लगता है, तो सिक्स मंथ का बालक बेसिकली ऐसा करने लगता है। ठीक, आगे देखिए हम दो वर्ष पर चलते हैं। दो वर्ष में बालक की क्या एक्टिविटी होती है, तो दो वर्ष का जो बालक है वो दो शब्दों के वाक्यों का प्रयोग करने लगता है। तो दो शब्दों के दो शब्दों के वाक्यों का प्रयोग, दो शब्दों के वाक्यों का प्रयोग वो बेसिकली करने लगता है। ठीक, तीन वर्ष वाला याद रखिएगा, तीन वर्ष वाला महत्वपूर्ण है क्योंकि इस अवस्था में बालक अपना नाम खुद बताने लगता है। अगर आप पूछेंगे कि व्हाट्स योर गुड नेम, तो बताएगा कि दिस दिस दिस. ठीक है, तो याद रखिएगा कि अपना नाम बताने लगता है, नाम बताने लगता है। ठीक, अब हम बात करते हैं कब की बात, ये हम बात करते हैं फोर इयर्स में, मतलब चार वर्ष का जब होता है बालक तो बेसिकली कौन सी एक्टिविटी करता है। जब बालक चार वर्ष का होता है तो चार वर्ष वाले में आपको याद रखना है कि वस्तुओं को क्रमबद्ध रखता है तथा अक्षर लिखना प्रारंभ कर देता है। तो यही नोट कर लीजिए कि वस्तुओं को क्रमबद्ध रखता है, वस्तुओं को क्रमबद्ध रखता है, मतलब यहाँ जाके उसको क्रमबद्धता का ज्ञान हो जाता है, क्रमबद्ध रखता है तथा अक्षर लिखना प्रारंभ कर देता है। क्या? अक्षर लिखना प्रारंभ कर देता है, लिखना प्रारंभ कर देता है। ठीक, इतना आप ज़रूर से याद रखिएगा। और इस अवस्था का जो बालक है छोटी और बड़ी रेखाओं में अंतर जान जाता है और गिनती गिनने लगता है। तो इस अवस्था का जो बालक है ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, फोर ईयर वाला याद रखिएगा कि इस अवस्था का जो बालक है, इस अवस्था का बालक छोटी बड़ी, कैसी? छोटी और बड़ी रेखाओं में, छोटी और बड़ी रेखाओं में अंतर, छोटी और बड़ी रेखाओं में अंतर जान जाता है। छोटी और बड़ी रेखाओं में क्या अंतर जान जाता है और गिनती गिनने लगता है तथा गिनती गिनने लगता है। अब हम बात करते हैं कब की, पाँच वर्ष की। तो जब पाँच वर्ष का बालक जो होता है वो बेसिकली क्या करने लगता है, तो पाँच वर्ष का बालक जो है आपके जो रंग होते हैं इनमें अंतर बेसिकली पहचान सकता है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि रंगों के अंतर को पहचान सकता है, रंगों के अंतर को, रंगों के अंतर को पहचान सकता है। ठीक है, इतना आप समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं बाल्यावस्था में मानसिक विकास। तो आइए हेडिंग करिए, बाल्यावस्था में मानसिक विकास, बाल्यावस्था में मानसिक विकास। इस तरीके से आपको सब हेडिंग करनी है। ये जो अवस्था होती है इस अवस्था को मानसिक विकास की स्थूल व्यवहारिक अवस्था कहते हैं। तो इसको आप यहाँ पर ऐसे नोट कर सकते हैं इस तरीके से, इसे मानसिक विकास की स्थूल स्थूल व्यवहारिक अवस्था कहते हैं, व्यवहारिक अवस्था, ठीक है, व्यवहारिक अवस्था कहते हैं। तो याद रखिएगा इस चीज़ को। अब हम यहाँ पर वन बाई वन करके पढ़ते हैं कि छः वर्ष में आपका जो है किस तरीके से आपको यहाँ पर मानसिक विकास देखने को मिलता है। तो छः वर्ष में बालक आसान प्रश्नों के उत्तर देने लगता है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि आसान प्रश्नों के उत्तर देने लगता है, आसान प्रश्नों के उत्तर देने लगता है। ठीक, छः वर्ष हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं सात वर्ष में बालक कौन सी क्रियाएं करने लगता है। तो सात वर्ष में दो वस्तुओं के मध्य अंतर कर लेता है, छोटी घटनाओं का बेसिकली वर्णन कर लेता है। ठीक, तो दो वस्तुओं के मध्य अंतर कब करने लगता है ये आपसे पूछा जाएगा, तो बाल्यावस्था की विशेषता है ये। ठीक है, तो दो वस्तुओं के मध्य अंतर कर लेता है, दो वस्तुओं के मध्य अंतर करने लगता है, अंतर करने लगता है। ये महत्वपूर्ण है, इसको याद रखिएगा आप लोग। बहुत ही कम लोग आप लोग पढ़ रहे हैं, मैं वीडियो से समझ जाती हूँ कि बहुत कम लोग इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, लेकिन यही वो समय है जब आप जो हैं अपने आप को या तो गलत एक्टिविटी में लगा लीजिए या फिर पढ़ लीजिए। मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता है कि कितने कम लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दिन आएगा। लेकिन अभी आप लोग जितने लोग पढ़ रहे हैं बस उतने लोग अच्छे से पढ़िए, बाकी जो होगा देखा जाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं आठ वर्ष में। तो आठ वर्ष में वो बालक जो है कब आपकी जो है छोटी-छोटी कविता और कहानियाँ दोहरा सकता है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि कविताएं, कविताएं एवं कहानियाँ दोहरा सकता है। ठीक, अब हम यहाँ पर आते हैं कौन से में, हम आते हैं नौवें वर्ष में, यानी कि जब नौ वर्ष का होता है बालक तो कौन सी मानसिक क्रियाएं करना प्रारंभ करता है। नौ वर्ष का जो बालक होता है वो दिन को, समय को, तारीख को, वर्ष को, महीने को, इन सबको बताने लगता है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि दिन, दिन, महीना, ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण है नौ वर्ष वाला कि किस अवस्था में बालक जो है इन सब चीज़ों को बताने लगता है। तो बाल्यावस्था में बेसिकली वर्ष तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी याद रखना नौ वर्ष में। तो दिन, महीना हुआ, तारीख हुआ, तारीख हुआ और आपका वर्ष हुआ, इन सबको बताने में, वर्ष को बताने में सक्षम होता है, सक्षम होता है, सक्षम हो जाता है। ठीक है, माप तौल इन सब का ज्ञान भी हो जाता है उसको। तो नवे वर्ष में ये भी आपको नोट कर लेना है, अभी मेरे पास तो जगह नहीं है तो मैं आगे इसको नोट कर दे रही, ठीक है। यहाँ पर इतना आप नोट कर लीजिए, पहले मैं आगे नोट कर देती हूँ कि माप तौल, गणना, द्रव्यमान, आयतन आदि को समझने लगता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी में आपको नौ वर्ष में नोट करना है कि माप तौल को समझने लगता है, माप तौल, माप तौल और क्या, गणना, ठीक है, माप तौल को और गणना को, ठीक है, गणना, आयतन और द्रव्यमान को समझने लगता है, आयतन तथा द्रव्यमान, द्रव्यमान को समझने लगता है।
ठीक है, इतना याद रखेंगे आप लोग। उसके बाद आते हैं हम कब, हम आते हैं दस वर्ष पर। नौ वर्ष तक की एक्टिविटी हम लोगों ने देख ली। दस वर्ष में क्या होता है, तो दस वर्ष में याद रखिएगा कि दैनिक जीवन के नियम और परंपराओं का उसको ज्ञान हो जाता है। तो दैनिक जीवन के, दैनिक जीवन के नियम और परंपराओं का ज्ञान हो जाता है। नियम व परंपराओं का ज्ञान हो जाता है। तो ये टेन इयर्स हो गया कंप्लीट। अब हम बात बात करते हैं ग्यारह वर्ष में। तो ग्यारह वर्ष वाला भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ग्यारह वर्ष में चिंतन, जिज्ञासा, निरीक्षण, इन सब शक्तियों का आपका विकास हो जाता है। तो चिंतन का आप कह सकते हैं और जिज्ञासा का, चिंतन और जिज्ञासा इन सब का विकास हो जाता है। चिंतन, जिज्ञासा की शक्तियों का, की शक्तियों का विकास हो जाता है। जिज्ञासा आप समझ रहे हैं ना, जब बालक के अंदर कई तरीके के प्रश्न उठते हैं, फिर वो अपनी माँ से पूछता है कि ये कैसे हुआ, ये क्यों हुआ, कब हुआ, इस तरीके के प्रश्न, क्यों, क्या, कैसे के प्रश्न पूछने लगता है। शक्तियों का विकास हो जाता है। ठीक, तो ये अलेवन आपका मंथ्स कंप्लीट हो गया। अब हम बात करते हैं बारह वर्ष में कि बारह वर्ष में क्या आपको देखने को मिलता है। तो बारह वर्ष में समस्या समाधान की क्षमता विकसित हो जाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये कई बार एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि समस्या समाधान की क्षमता कब विकसित होती है। तो आपको बाल्यावस्था याद रखना है। समस्या समाधान की आपकी समस्या समाधान की क्षमता क्षमता विकसित हो जाती है, विकसित हो जाती है। ठीक, तो ये हो गया आपका बाल्यावस्था में मानसिक विकास हो गया। ठीक, एक और आपको चीज़ याद रखना है बाल्यावस्था के ही बारे में, इस तरीके से मैं आपको बता देती हूँ, आप अपनी भाषा में इसको नोट कर लीजिएगा। बाल्यावस्था में जो है पलटावी गुणों का विकास हो जाता है। किसका? पलटावी गुणों का विकास, पलटावी गुणों का विकास। हालांकि मैं आगे पढ़ाऊंगी इसको, पलटावी गुणों का विकास आपकी बाल्यावस्था में होता है। क्यों? क्योंकि इस अवस्था में बालक में विभेदनात्मक संकल्पनाओं का विका निर्माण हो जाता है। किसका? विभेदनात्मक, विभेदनात्मक, विभेदनात्मक आपकी जो संकल्पनाएं हैं इनका विकास हो जाता है। तो ये आपसे अगर पूछा जाए कि विभेदनात्मक संकल्पनाओं का निर्माण कब होता है, तो बाल्यावस्था में होता है। इसी कारण वो पलटावी गुणों का विकास उसके अंदर हो जाता है। विलोमीय पदों की श्रृंखला के माध्यम से वो सोचने लगता है, विचारने लगता है, है ना। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये बाल आपके बाल्यावस्था के गुण होते हैं बेसिकली। ठीक, अब आगे आ जाइए, हेडिंग करिए, सब हेडिंग जो आपको करनी है, किशोरावस्था में, किशोरावस्था में मानसिक विकास, किशोरावस्था में मानसिक विकास को भी देख लीजिए एक बार। इस अवस्था में होता क्या है, देखिए आपको सभी को पता है ये किशोरावस्था है, तो इस अवस्था में मानसिक विकास की सभी क्षमताओं के जो विकास हैं ये अपनी चरम सीमा पर होते हैं। तो जितने भी मानसिक पहलू होते हैं, चाहे वो तर्क करने की क्षमता हो, चाहे वो अमूर्त चिंतन हो, चाहे आपकी समस्या समाधान हो, इन सभी क्षमताओं का जो विकास है वो अपनी चरम सीमा पर होगा। तो आपको नोट करना है कि किशोरावस्था, किशोरावस्था में मानसिक विकास, किशोरावस्था में मानसिक विकास के सभी, मानसिक विकास के सभी क्षमताओं, सभी क्षमताओं का विकास अपनी चरम सीमा पर होता है, अपनी चरम सीमा पर होता है। इसको मैं समझा देती हूँ, आप समझ जाएंगे। सीमा पर होता है। इसका मतलब ये है, देखिए आपके जो मानसिक विकास के जो पहलू होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, आप सभी को मैं बता चुकी हूँ। तर्क करने की क्षमता हुआ है ना, चिंतन हुआ है ना, लर्निंग हुआ, अधिगम जिसे आप कहते हैं, समस्या समाधान हुआ। इन सभी क्षमताओं का विकास कैसे होता है, अपनी चरम सीमा पर होता है, क्योंकि ये किशोर अवस्था है आपकी, है ना। तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। अब इस अवस्था में बेसिकली विशेषताएं क्या होती हैं, तो विशेषताओं में आपको सबसे पहले तो यही नोट कर लेना है कि इस अवस्था का जो बालक होता है ये अमूर्त चिंतन करने लगता है, मतलब अमूर्त चिंतन की अवस्था है। तो आपको नोट कर लेना है सबसे पहले अमूर्त चिंतन, अमूर्त चिंतन की अवस्था। अमूर्त चिंतन की अवस्था का मतलब समझ रहे हैं, मैंने आपको अमूर्त का मतलब बताया था। अमूर्त का मतलब होता है जिसका कोई भौतिक स्वरूप नहीं होता है। क्या नहीं होता है? जिसका कोई भौतिक स्वरूप नहीं होता है वो अमूर्त होते हैं। मैंने आपको ये कल वाले लेक्चर में बताया था, है ना। तो अमूर्त स्वरूप नहीं, सॉरी, जिसका भौतिक स्वरूप नहीं होता है वो अमूर्त होती हैं वस्तुएं। अब उन्हीं वस्तुओं के बारे में चिंतन कब करने लगता है, तो वो किशोरावस्था में करता है। इस चीज़ को आपको विशेष रूप से याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। नेक्स्ट आपको यहाँ पर नोट कर लेना है कि आपकी कल्पना शक्ति का विकास जो है कैसा होता है, बहुत ही ज़्यादा असीमित होता है। कल्पना शक्ति का, कल्पना शक्ति, कल्पना शक्ति का विकास, कल्पना शक्ति जो है इतनी ज़्यादा होती है इस अवस्था में कि वो अपनी कल्पना के जगत में इस तरीके से खो जाता है कि उसी कल्पना में वो सारी चीज़ों के सुख भोग लेता है। अगर सपोज़ करिए कि उसको कोई बाइक चाहिए है, ठीक है, इस तरीके से कोई अगर बाइक चाहिए है तो अपनी कल्पना में ना वो सारी चीज़ें इमेजिन कर लेगा। कैसे इमेजिन करेगा मैं आपको बताती हूँ। इमेजिन करेगा कि इसकी सीट पीछे से ऐसी उठी होगी, फिर मैं अपने स्पेशल को इधर बिठाऊंगा, फिर मैं इस तरीके से, आप समझ रहे हैं ना, मैं यहाँ पर बैठूंगा। ये सारी चीज़ें वो अपने कल्पना जगत में ही कर लेता है, सारी चीज़ों के सुख वहीं पर कल्पना में ही भोग लेता है। ये क्या है, ये डे ड्रीमिंग भी इसको कहते हैं। मतलब डे ड्रीमिंग वाला जो आपका कॉन्सेप्ट है ये इस इधर ही पे आता है। तो डे ड्रीमिंग भी इधर ही पे कल्पना शक्ति के कारण ही बहुत ज़्यादा करने लगता है, ठीक। और इस अवस्था में एक मेन विशेषता ये भी है कि वो अपने विचारों को क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करने लगता है। जैसे उसके कोई भी विचार हैं तो वो उसको क्रमबद्ध रूप से प्रस्तुत करने लगता है। अपने विचारों को क्रमबद्ध रूप में प्रस्तुत करने लगता है, प्रस्तुत करने लगता है। और देखिए एक चीज़ मैं आपको पहले से बता रही हूँ, समस्या समाधान वाला जो कॉन्सेप्ट है, तो इस अवस्था में बालक जो है अपना समस्या समाधान करने में के भी काबिल हो जाता है। तो समस्या समाधान करने के काबिल, समस्या समाधान भी उचित रूप से कर लेता है, उचित रूप में कर लेता है, कर लेता है। ठीक, तो ये हुआ आपका किशोरावस्था में मानसिक विकास। इस चीज़ को आपको याद रखना है। और देखिए आपकी किशोरावस्था में अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था इसको कहा जाता है। एक चीज़ आपको मैं नहीं बताई हूँ, इसको नोट कर लीजिएगा यहाँ पर आप कहीं पर भी पॉइंट बनाकर कि अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था इसको कहा गया है। अधिकतम, अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था, अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था, ठीक, याद रखेंगे अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था इसको कहा गया है। स्पीयरमैन जो है आपके, एक स्पीयरमैन है, आगे आप पढ़ेंगे स्पीयरमैन के सिद्धांत के बारे में। तो स्पीयरमैन ने जो है आपके चौदह से सोलह वर्ष का जो अवस्था है उसको अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था कहा है। क्या कहा है? अधिकतम बौद्धिक विकास की अवस्था इन्होंने आपके फोर्टीन टू सिक्सटीन ईयर्स को माना है। किसने माना है? स्पीयरमैन ने माना है। तो ये कुछ तथ्य थे आपके किशोरावस्था में मानसिक विकास से संबंधित, और मैं आशा करती हूँ कि आपको ये टॉपिक जो है आपका समझ में आया होगा। और कल के लेक्चर में बेसिकली मैं आप जेन प्याजी पढ़ाऊंगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट आप लोगों ने पढ़ लिया है, बोरिंग सा आप लोगों को लगने लगा होगा। पर देखिए यहाँ पर बोरिंग वाला कोई चीज़ ही एग्जिस्ट नहीं करती स्टडी के मैटर में, यहाँ बोरिंग जैसा लगना ही नहीं चाहिए आप लोगों को, क्योंकि ये आपके भविष्य का सवाल है। ठीक, सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना ना भूलेगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।